जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको चंद्र ग्रहण से संबंधित जानकारी दूंगा, साथ ही कार्तिक पूर्णमासी के कुछ उपाय भी बताऊंगा। यह उपाय बहुत ही चमत्कारी है। कार्तिक पूर्णमासी कब की रहेगी, व्रत कब रखना है, चंद्र ग्रहण का सूतक का जो समय है वह क्या रहेगा, साथ ही आठ राशियां कौन सी हैं जो बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। साल 2021 का आखिरी चंद्र ग्रहण रहेगा। साल की सबसे बड़ी पूर्णमासी है। इस बार बहुत ही अच्छा शुभ योग बन रहा है। यह पूर्णमासी बड़ी पूर्णमासी मानी जाती है। कार्तिक पूर्णमासी वाले दिन विशेष रूप से तीन उपायों का विशेष महत्व है। जो व्यक्ति यह तीन उपाय करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। कार्तिक पूर्णमासी का जो व्रत है वह 18 तारीख का रखा जाएगा, क्योंकि 19 तारीख को चंद्र ग्रहण भी है और पूर्णमासी दोपहर तक ही है। उसके बाद में प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। तो प्रतिपदा तिथि प्रारंभ होने के बाद में ग्रहण भी लग जाएगा। तो इसलिए 19 तारीख के व्रत का महत्व कम है, 18 तारीख के व्रत का महत्व ज्यादा है। 18 तारीख को गुरुवार भी पड़ रहा है, पूर्णमासी और चतुर्दशी भी है, इसलिए व्रत का बहुत ज्यादा महत्व है। पूर्णमासी वाले दिन तीन उपाय आपको करने हैं। सबसे पहला भगवान विष्णु की पूजा, सत्यनारायण की कथा करनी है, भगवान को भोग लगाना है खीर का। दूसरा उपाय है पीपल वृक्ष के नीचे तीन सौ पैंसठ बत्ती जलाने का। आपको पूरे साल के दीपदान का फल प्राप्त हो जाएगा अगर आप तीन सौ पैंसठ बत्ती कार्तिक पूर्णमासी वाले दिन पीपल वृक्ष के नीचे जलाते हैं। शास्त्रों में कहा गया है कि इसका विशेष महत्व है। कार्तिक पूर्णमासी वाले दिन पीपल वृक्ष के नीचे तीन सौ पैंसठ बत्ती जला में, फिर सात बार कच्चा सूत लपेटें, फिर एक सौ एक परिक्रमा और लगा में एक सौ आठ परिक्रमा पीपल वृक्ष की लगानी चाहिए अपनी मनोकामना बोल करके। इससे सारे दोष कुंडली के दूर हो जाते हैं। और जो भी मनोकामना बोल करके आप यह उपाय करेंगे वह मनोकामना आपकी अवश्य ही पूरी होगी। विशेष महत्व है इसका। तीसरा उपाय इस दिन गौ माता की पूजा का। गौ माता की पूजा आपको जरूर करनी चाहिए। गौ माता का आशीर्वाद आपको मिल गया, आपके सभी कार्य सिद्ध हो जाएंगे। इस दिन ब्राह्मण को भोजन करावें, दान करें, इससे पूरे महीने का आपको फल प्राप्त होगा। गेरू लाल रंग की मिट्टी जैसा होता है, यह पूजा वाली दुकान से आसानी से मिल जाता है। गेरू लाना है आपको, गेरू का विशेष महत्व है।
काफी लोग कमेंट कर रहे थे कि गेरू क्या होता है। आप पूजा वाली दुकान पर जाओगे, वहां से बोलोगे कि गेरू चाहिए जो ग्रहण में यूज किया जाता है, तो वो आपको मिट्टी जैसा एक डला देंगे, वह लाल रंग का होता है। इससे गर्भवती महिलाओं को पेट पर लगाना है, ग्रहण का प्रभाव नहीं होता है। अक्सर जब भी सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण हो तो गर्भवती महिलाओं को पांच बातों का ध्यान रखना होता है। गर्भवती महिलाएं पांच बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। इस दिन जब ग्रहण चल रहा हो तो उस समय गर्भवती महिलाओं को ध्यान रखना चाहिए, उनको ग्रहण काल में अग्नि नहीं जलानी चाहिए। जब ग्रहण चल रहा हो तो उस समय अग्नि का काम नहीं करें, जैसे खाना बनाना है, दीपक जलाना है या कोई भी कार्य है, आपको अग्नि का कोई भी कार्य नहीं करना है। दूसरा है कि जब ग्रहण चल रहा हो उस समय गर्भवती महिलाओं को फल सब्जी आदि नहीं काटने चाहिए, क्योंकि बच्चे पर इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। इसलिए मैं प्रत्येक वीडियो में आपको बताता हूं कि ये कार्य आपको नहीं करने हैं, कोई भी ऐसी गलती नहीं करनी है जिससे परेशानी हो बच्चे पर, ध्यान रखना है आपको। तीसरा है सोना नहीं चाहिए और चौथा है खाना नहीं खाना चाहिए। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें और पेट पर गेरू जरूर लगाएं। अगले ही है कि ग्रहण काल में कटा हुआ फल, सब्जी, पका हुआ अन्न, भोजन सब कुछ दूषित हो जाता है, इसलिए ग्रहण काल में आपको यह बना करके नहीं रखना चाहिए। साथ ही जो सूखी सब्जी है उन पर कुसा या तुलसी के पत्ते जरूर डाल दें। इस दिन आठ राशियां बहुत ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। सबसे पहले मेष राशि, जो इस दिन बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। मेष राशि वालों को सफलता मिलेगी, संतान धन प्राप्ति का योग बना हुआ है जो आपको बेहतर परिणाम दिखाएगा और साथ ही आपके कई कार्य बनने भी शुरू हो जाएंगे। जो कार्य आपके रुके हुए हैं, जिन कार्यों में आपको कामयाबी नहीं मिल रही थी, वह कार्य आपके बनने शुरू हो जाएंगे। बहुत ही अच्छा योग है। दूसरी जो राशि है वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि का योग बहुत ही अच्छा है। मिथुन राशि वालों को सफलता मिलेगी, संतान धन प्राप्ति के योग बनेंगे, आपका मान सम्मान बढ़ेगा, परिवार में खुशी का माहौल रहेगा, विद्यार्थियों को भी कैरियर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, वहीं महिलाओं को विशेष लाभ मिलने वाला है। कर्क राशि वालों को भी यह दिन बहुत ही भाग्यशाली रहने वाला है और इसी दिन से आपके शुभ समय की शुरुआत हो जाएगी। बहुत ही ज़्यादा सफलता मिलेंगी आपको। अक्सर काफ़ी समय से जिस कार्य को लेकर के आप परेशान थे, आपका कार्य नहीं बन पा रहा था, प्रत्येक कार्यों में रुकावटें आ रही थी, तो वो रुकावटें अब आपकी दूर होंगी, आपको विशेष सफलताएं मिलेंगी, धन का, संतान का योग बनेगा, साथ ही आपके कई रुके हुए कार्य भी बनेंगे, कर्ज से भी मुक्ति मिलेगी और स्वास्थ्य में भी लाभ मिलेगा।
वही सिंह राशि वालों का व्यापार अच्छा रहेगा, नए लोगों से मेलजोल बढ़ेगा, जिसकी वजह से, जिनकी सहायता से आपका कारोबार अच्छा चलेगा, आपकी नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, घर परिवार का कोई भी कार्य अटका हुआ है आपका या किसी भी वजह से कोई भी कार्य आपका रुका हुआ है तो वह सफलता आपको जरूर मिलेगी। कन्या राशि वालों को भी विशेष लाभ मिलेगा। कन्या राशि का योग भी अच्छा है, आपको बाहर जाने का योग भी बनेगा, यात्राओं पर जाने का योग बनेगा, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा, वाहन आदि का सुख भी आपको मिलेगा, वाहन आदि का योग भी आपका बहुत ही अच्छा बना हुआ है। आने वाले समय आपके लिए बहुत ही अच्छा, अचानक खुशी मिलेगी, जीवन संगनी का, लाइफ पार्टनर का भी सहयोग मिलेगा। वहीं महिलाओं को भी विशेष लाभ मिलने वाला, उनकी भी मनोकामना पूरी होगी। यह नाम के हिसाब से है, जिनकी भी यह राशि है, महिला हो या पुरुष, उनको विशेष सफलताएं मिलेंगी। वृश्चिक राशि का भी योग बहुत ही अच्छा है। वृश्चिक वृश्चिक राशि वालों को भी विशेष सफलताएं मिलेंगी, उनका योग भी बहुत ही अच्छा है। आने वाला समय आपके लिए भी अति शुभ रहने वाला है। धन, संतान, सुख, वैभव सब कुछ प्राप्त होगा। वहीं तुला राशि वालों को ध्यान रखना होगा, योग तो उनके अच्छे बने हुए हैं, संतान धन के योग तो अच्छे बने हुए हैं, लेकिन स्वास्थ्य का और धन का विशेष रूप से उनको ध्यान रखना होगा। वहीं धनु राशि वालों के लिए भी बेहद ही शुभ समय रहने वाला है। धनु राशि वालों को भी सफलता मिलेगी, मान सम्मान, पुत्र धन प्राप्ति का योग बनेगा। कुंभ राशि वालों को भी यही योग बनेगा, बहुत ही अच्छा योग बनेगा। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है। और कुंभ राशि वालों का तो बहुत ही अच्छा है। 20 नवंबर के बाद में कुंभ राशि का समय और ज्यादा तेजी से बदलेगा, क्योंकि गुरु का गोचर होगा तो समय आपका बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आने वाले समय आपके लिए कई सफलताएं लाने वाले हैं। मुझे उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। मेरे चैनल पर आपको हर प्रकार की नॉलेज की वीडियो प्राप्त होंगी।